Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Fed Bank Financial Services Limited का जिस कंपनी का जो है सो ipo का ये जो सो लॉन्च डेट आ चुका है, जो कि आज के दिन ओपन होने जा रही है। जानेंगे complete analysis, business model, financial condition, performance, GMP, listing कितना मिलेगा और लास्ट में मैं बात करूंगा इसके प्रॉस और कॉन्स को, इसके कुछ रिस्क की बात करूंगा और कंप्लीट एनालिसिस हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, ये जो कंपनी है Fed Bank Financial Services Limited, ये federal bank का ही एक सब्सिडरी है जो कि federal bank already stock exchange में लिस्टेड है। 22 नवंबर को ओपन होने जा रही है आज के दिन, 24 नवंबर को क्लोज होगा। थ्री डे ipo है और ये जो book build issue IPO 1092.2 crore का फंड जो सो रेज कर रही है, बुक बिल्ड इशू ipo है, जिसमें से 4.29 करोड़ का जो शेयर्स जो है ये फ्रेश इशू के थ्रू ऑफ मतलब कि इशू करेगी, फ्रेश इशू के थ्रू इशू करने जा रही है, जो कि 600 करोड़ का अमाउंट बन रहा है। और ऑफर फॉर सेल है 3.52 करोड़ का किया शेयर्स का किया जा रहा है, जो कि अमाउंट है 492.26 करोड़ का। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के अलॉटमेंट का, तो अलॉटमेंट डेट रखा गया 30 नवंबर 2023 का और लिस्टिंग डेट रखा गया 5 दिसंबर 2023 का और लिस्टिंग होगा बीएसई एनएसई दोनों पे। देखिए अभी के अकॉर्डिंग यहाँ पे डेट जो है सो फाइनलाइज किया गया है, आ, टेन, जो कि टेंटेटिव डेट है 5 दिसंबर का। लेकिन अभी रिसेंटली अगर देखा जाए तो जितने भी मेन I P Os वगैरह आ रहे हैं सभी टी प्लस थ्री टाइमलाइन में लिस्टिंग हो रही है। तो अभी डिपेंड करता है कि कंपनी का ipo का जो है, इसका, इसका जो ipo है ये कितने मतलब कि अलॉटमेंट कितना जल्दी होता है। जितना जल्दी इसका अलॉटमेंट होगा उतना जल्दी इसका लिस्टिंग भी होगा। लेकिन अभी के अकॉर्डिंग लास्ट फाइनलाइज डेट जो है 5 दिसंबर है, लास्ट डेट है 5 दिसंबर, मतलब कि 5 दिसंबर को भी लिस्टिंग हो सकता है या तो उससे पहले भी। प्राइस बैंड है 133 टू 140 रुपीज़ पर शेयर की, 107 शेयर्स की लॉट साइज है। वहीं अगर हम बात करेंगे इसके लीड मैनेजर का, तो ICICI Securities, BNP Paribas, Equirus Capital Private Limited, GM Financial Limited इसके लीड मैनेजर है। Link in Time India Private Limited इसके रजिस्ट्रार है। वहीं अगर हम प्रोमोटर्स की बात करें तो federal bank लिमिटेड इसके प्रोमोटर है। प्री इशू होल्डिंग 72.28% का और आफ्टर अलॉटमेंट 62.4% की होल्डिंग देखने को मिल जाएगी। कंपनी एक तरह से एनबीएफसी कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। और अगर हम बात करें तो कंपनी जो है federal Fed Bank Financial Services Limited जो है ये गोल्ड लोन्स, होम लोन्स और लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी और बिजनेस लोन सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जो कि एक तरह का रिटेल फोकस्ड एनबीएफसी कंपनी, जो मैंने अभी ऑलरेडी बताया एनबीएफसी कंपनी। और सेबी का रूल है जो भी जितनी भी एनबीएफसी कंपनीज है गाइस जो कि रजिस्टर्ड है, जो उनको जो सो लिस्टिंग ये स्टॉक एक्सचेंज में जो सो लिस्टिंग करना होगा, सेबी का ये रूल है। तो ये fedbank जो सो लिस्टेड नहीं था, तो अब ये जो सो एनबीएफसी कंपनी और लिस्टेड नहीं था, इसलिए ये लिस्टेड होने जा रही है। और आने वाले टाइम में 2025 तक अभी इंडिया की वन ऑफ द सबसे बड़ी कंपनी जो है जो कि टाटा सन्स, जो कि ये भी एक एनबीएफसी कंपनी है, ये भी जो है सो 2025 में इसका डेट जो है सो ipo आने वाला है। तो उस पर मैं ज़्यादा बात उस पर मैं बात नहीं करूँगा, जो बहुत अभी तो आ नहीं रही है, लेकिन अभी मैं fedbank की ही बात करूँगा।
तो ये देखिए जो है एनबीएफसी कंपनी, और ये second lowest cost of borrowings है अदर, अगर हम अदर कंपनी से कंपेयर करें माइक्रो स्मॉल और medium enterprise gold loans, MSME and gold loan peer के साथ अगर कंपैरिजन करें तो, जो कि इंडिया में 2023 के फिस्कल में सेट किया गया था। तो ये बहुत ही one of the second lowest cost of borrowing है इसका। और कंपनी के क्लाइंटेल्स भी आते हैं एमएसएमई से, ज़्यादातर इसके क्लाइंटेल आते हैं और एमएसएमई वाले ही जो ज़्यादातर लोन लेते हैं। और इसके कारण गाइस क्योंकि एमएसएमई के लोन लेते हैं और इनके इसके कारण गाइस बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है एमएसएमई पर। और ये इमर्ज है सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल सेक्टर्स को बहुत ज़्यादा लोन्स वगैरह देती है, क्लाइंटेल आते हैं। कंपनी के प्रोडक्ट रेंज जो है इसमें इंक्लूड है मॉर्गेज लोन्स जैसे हाउसिंग लोन्स हो गया, small ticket loans against property हो गया, और medium ticket loan against property हो गया, अनसिक्योर्ड बिजनेस लोन्स हो गया, गोल्ड लोन्स ऐसी चीज़ें प्रोवाइड करती है। कंपनी एक फिजिटल डोर स्टेप मॉडल को भी है जो कि कॉम्बिनेशन डिजिटल और फिजिकल इनिशिएटिव्स का, क्योंकि कंपनी देखिए डिजिटल लोन भी प्रोवाइड करती है और फिजिकल लोन भी, मतलब इसके ब्रांच में जो कि federal bank की जो ब्रांच है आप वहाँ से जाके लोन्स वगैरह ले सकते हैं, और या तो आप फिजिकली भी डिजिटली भी आप लोन ले सकते हैं, इसके प्रोवाइड करती है कंपनी। और ये जो है कस्टमाइज सर्विसेज भी जो है प्रोवाइड करता है कस्टमर्स को अलग अलग प्रोडक्ट्स में। और 31 मार्च 2023 तक डेटा देखा जाए तो Fedbank Financial Services जो है अराउंड 191 डिस्ट्रिक्ट्स में इसके ऑफिसेस है, जो कि 16 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को कवर करती है इंडिया में, जो कि 575 ब्रांचेस है और स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है साउदर्न और वेस्टर्न रीजन में, मतलब कि इंडिया के साउदर्न और वेस्टर्न रीजन में इसका प्रेजेंस बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, जिसमें गाइस इंक्लूड है आंध्र प्रदेश, जिसमें आंध्र प्रदेश में भी इंक्लूड है तेलंगाना और राजस्थान। और कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो प्रेजेंस है लार्ज अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट्स, जो कि स्ट्रॉन्ग ग्रोथ पोटेंशियल है। फोकस किया जाता है रिटेल लोन प्रोडक्ट्स पर, जो कि कोलैटरलाइज्ड लेंडिंग मॉडल है, जो कि टारगेट करते हैं इंडिविजुअल्स को और इमर्जिंग एमएसएमई सेक्टर्स को, जो कि डिफिकल्ट होता है रेप्लिकेट करना, ये उस पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। स्ट्रॉन्ग अंडर राइटिंग कैपेबिलिटी है और प्रेजेंस है सेलेक्ट कस्टमर सेगमेंट्स में कॉम्बाइंड में, और रोबस्ट रिस्क मैनेजमेंट कैपेबिलिटीज है जो कि फोकस करती है इफेक्टिव अंडर राइटिंग एंड कलेक्शंस का। और experience cycle tested management team है, वेल डाइवर्सिफाइड फंडिंग प्रोफाइल है, जो कि एडवांटेज है लोअर कॉस्ट ऑफ फंड्स, मतलब कि lower cost of funds, technology driven इसका जो है मतलब कि वेल डाइवर्सिफाई किया गया फंडिंग को लेकर, और स्केलेबल ऑपरेटिंग मॉडल इसका है। और अगर हम बात करेंगे इसके कुछ रिस्क का, तो इस पर रिस्क भी, रिस्क क्या गया इसकी जो प्रेजेंस जो है, इसका जो प्रेजेंस है लार्ज अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट में जो प्रेजेंस है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ पोटेंशियल है, इसमें प्रेजेंस है, लेकिन इसमें जो स्मॉल वगैरह है उसमें प्रेजेंस इसका उतना नहीं है। प्लस इसका जो बिजनेस मॉडल जो है ये ग्रोथ और ग्रोथ और रिस्क इंसुलेशन को जो है सो इकोनॉमिक साइकिल्स के अक्रॉस में जो है सो इंश्योर करता है। लेकिन यहाँ पे अगर देखिएगा तो रिटेल लोन प्रोडक्ट्स पर बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, जो कि collateralised lending model targeting individuals और इमर्जिंग एमएसएमई सेक्टर्स को जो है सो फोकस कर रही है, जो कि एक डिफिकल्ट है रेप्लिकेट करना है डिफिकल्ट। प्लस कंपनी पे कुछ और रिस्क भी, रिस्क क्या है कि इसका ईस्टर्न रीजन में जो है प्रेजेंस नहीं है उतना उतना ज़्यादा प्रेजेंस नहीं है, जिसके कारण इसकी देखिए ईस्टर्न रीजन जो है ना ये एक बहुत ज़्यादा मतलब कि यहाँ पे जैसे लोन्स वगैरह की जो एमएसएमई जो होते हैं उनके लोन्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है ईस्टर्न रीजन पे, जो कि इसका प्रेजेंस उतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन इस पर अगर हम बात करेंगे कंपनी का अगर देखिएगा तो कैश फ्लो भी अगर देखा जाए तो निगेटिव देखने को मिल चुका है। ये भी एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, चाहे वो 21, 22, 23 तीनों में कैश फ्लो इसका निगेटिव देखने को मिला है लास्ट थ्री फिस्कल्स में, ये एक ड्रॉबैक है। प्लस अगर हम फिनेंशियल की बात करें तो 21 में 697.5 करोड़ का रेवेन्यू, 61.6 करोड़ का प्रॉफिट, 22 में 883.6 करोड़ का रेवेन्यू, 103.4 करोड़ का प्रॉफिट, 23 में 1214.6 करोड़ का रेवेन्यू, 180 करोड़ का प्रॉफिट, फर्स्ट क्वार्टर 24 में 367.8 करोड़ का रेवेन्यू और 53.8 करोड़ का प्रॉफिट है। तो कंपनी का फिनेंशियल अगर देखिएगा तो स्टेबिलिटी ग्रोथ देखने को मिला, बहुत अच्छी ग्रोथ है, ना तो डाउनफॉल ना तो सडन बूस्ट हुआ है, एक स्टेबिलिटी देखने को मिला है। 23 में 37.46% का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है, प्रॉफिट 74.11% का जो है सो इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम ऑब्जेक्ट की बात करें तो कंपनी जो है टीयर वन कैपिटल बेस का जो है सो ऑगमेंट करना चाहती है, जिससे कंपनी के फ्यूचर कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को मीट कर सके, जिस तरह से बिजनेस और एसेट्स की ग्रोथ हो रही है उसको मतलब कि मीट कर सके, प्लस ऑफर एक्सपेंसेस को मीट करना चाहती है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो fedbank जो है ये स्टेडी ग्रोथ देखने को मिला टॉप एंड बॉटम लाइन से रिपोर्टेड पीरियड जो किया गया लास्ट ईयर फिस्कल में, ये टॉप एंड बॉटम लाइन से एक अच्छी ग्रोथ है, स्टेबिलिटी देखने को मिला है। federal bank जो है मतलब लगभग मेजोरिटी स्टेक जो है सो ipo मतलब कि ipo के बाद भी अगर देखिएगा तो प्रोमोटर की जो होल्डिंग जो federal bank है इसके प्रोमोटर मेजोरिटी होल्डिंग जो है federal bank ही करेगी, 62.4% का federal bank के थ्रू जैसे होल्डिंग रहेगा, जो कि मेजोरिटी होल्डिंग है federal bank का। और ये एक मतलब कह सकते हैं आ, मतलब कि मेजर स्टेक है, जो कि एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है। और ये फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में ये मतलब कि एक वाइटल रोल जो है सो प्ले कर रहा है इकोनॉमी को ऊपर ले जाने में, स्पीड करने के लिए, जैसे मतलब कि ग्रोथ में, इकोनॉमिक ग्रोथ में जो सो बहुत ज़्यादा वाइटल रोल प्ले जो सो रोल जो सो प्ले करने का सेटअप कर चुका है, सेट कर चुकी है। और एडिशनल फंड भी जो है यहाँ पे कंपनी जो ला रही है, एडिशनल फंड्स भी जो कंपनी जो रेज कर रही है, ये भी आने वाले टाइम में फास्ट ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। इसलिए अगर देखिए 24 के अर्निंग के अकॉर्डिंग प्राइस बैंड फुली रखा गया, तो अगर आप इसको मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन लिस्टिंग चाहते हैं तो लिस्टिंग बहुत ही लो मिलेगा, फाइव रुपीज़ का जीएमपी भी सिनारी के अकॉर्डिंग फाइव रुपीज़ का जीएमपी है, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट की लिस्टिंग मिल रही है, बहुत ही लो लिस्टिंग मिल रहा है। तो अगर आप लोग इसको लिस्टिंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं कहूँगा आप इसको इग्नोर कीजिए। अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर मीडियम टर्म के लिए आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कि one of the vital, one of the मतलब कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंडिया की इकोनॉमी को ग्रोथ करने के लिए, बहुत ज़्यादा रोल प्ले करिए। एमएसएमई सेक्टर में बहुत ज़्यादा ये फोकस कर रही है, तो एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है इस कंपनी के ग्रोथ के लिए। तो आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो अब हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।